Hello guys, welcome to our YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ICICI Direct में आप प्रॉफिट कैसे देखेंगे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम ओपन करते हैं ICICI Direct. Then अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब यहाँ पे आने के बाद आपको अगर अपना प्रॉफिट देखना है तो आपको मेन्यू पे क्लिक करना होगा। स्टॉक का देखना है या फिर म्यूचुअल फंड का देखना है तो आप स्टॉक्स पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं पीएनएल स्टेटमेंट पे। ठीक है, आपको अपना फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेना होगा। Then आपको पीरियड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फ्रॉम से लेके, मतलब किस तारीख से लेकर के किस तारीख तक का आपको प्रॉफिट देखना है, उस पर आप लोग व्यू पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे आपको आपका प्रॉफिट कैपिटल गेन आपको शो करेगा। ठीक है, ये आपका स्टॉक में देखना है तो इसका मैंने आपको तरीका बताया। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में अगर आप लोग करते हैं तो आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे क्लिक करिए और यहाँ पे भी आपको सेम पीएनएल स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ से भी आप लोग व्यू पे क्लिक करेंगे और आप लोग अपना प्रॉफिट देख सकते हैं। ठीक है, या फिर आप पोर्टफोलियो में भी जाएंगे तो डीमेट होल्डिंग्स के आप लोग यहाँ पे प्रॉफिट पोर्टफोलियो में देख सकते हैं। ओवरव्यू में आप लोग देख सकते हैं आपके पास कितने के स्टॉक्स है, म्यूचुअल फंड में कितना इन्वेस्टमेंट है, ईटीएफ में एक्सेट्रा। ठीक है, तो पोर्टफोलियो में जाकर के भी देख सकते हैं। मैंने स्टेटमेंट के भी बारे में आपको बताया है। एंड डीमेट होल्डिंग स्टॉक का प्रॉफिट देख सकते हैं, एफएनओ का देख सकते हैं, म्यूचुअल फंड का देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। ठीक है, कमोडिटी का देखना है तो कमोडिटी का आप लोग देख सकते हैं, टोटल पीएनएल, करेंसी का आप लोग देख सकते हैं, ईटीएफ का देख सकते हैं, एफडी का देखना है, एनपीएस का देखना है, वो आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके से आप लोग प्रॉफिट देख सकते हैं ऑन ICICI Direct. ठीक है, सो टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।